नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रैंड धर्मा सनमार्ग जब दिन बर दिन आप एक अंधेरे कुए की तरफ बढ़ रहे हों जब दलदल में धस्ते जा रहे हों बार बार कोसिस करने के बाद बाहंट भी नहीं निकल पा रहे हैं तब एक छोटा सा प्रियोग किया करें देखिए लाल मिर्च तो हर किसी के घर में होता है और लाल का सीधा संबंद या तो आप मंगल से जोड़ सकते हैं रंग के कारण या सूरी से जीवन में परिसानियां बहुत हैं सपने भी बड़े हैं और जब उन सपनों को पूरा करने में परिसानिया आए थोड़ा सा दिल बैठ जाता है कभी-कभी तो रातों की नींद उर जाती है कभी सत्रू इतने परिसान करते हैं कि लगता है सब कुछ खत्म हो रहा है अब ऐसे में दो ही मार नजर आते हैं या तो सब कुछ छोड़ दे या फिर डटके सामना करें अब डटकर सामना भी व्यक्ति करें तो कितना करें कई बार तो लोग तांतरी क्रियाएं कर देते हैं कई बार तो बहुत बुरी तरह से फस जाते हैं तब वहां से बाहर निकलने के रास्ते नहीं मिलते हैं आज हम आपको लाल मिर्च लाल मिर्च तो हरकिसी के घर में होता है लाल सुख्य recursos अब जीवन के हर बाधा को दूर करने के लिए ये लाल मिर्च राम बानुपाय का काम करती है क्योंकि आज जो हम आपको टोटके बताने वाले हैं इस टोटके को आप करके जीवन की हर कटनाईयों से बाहर निकल सकते हैं अगर आप करजों की समस्या से परिशान है या पैसा आपका कहीं फस गया है जीवन में कैसी भी धन की समस्या हो एक छोटा सा प्रियोग करें देखिए आप रोज नहाते भी होंगे भगवान सूरी को जल भी देते होंगे ये हमें पता है क्योंकि अमुमन हर ब्यक्ति नहा कर नहीं करते हैं तो कोई दिकत नहीं लेकिन रभी वार के दिन से शुरू करके लगातार 27 दिन तक ये आपको प्रियोग करना है अगर आप महिला है तो लगातार 21 दिन तक प्रियोग करें तो धन की मुस्किलों से बाहर निकलने के लिए ये प्रियोग बहुत सिंपल है इसको 11 दाने लाल सुखीवी मिर्च के बीज जल में डालकर भगवान सूरी को अरपित करें अगर आप चाहें तो एक चुटकी यूहीं विनागी ने एक चुटकी उठाकर जल में डालकर भी अरपित कर सकते हैं जब जल और पीद कीजिए तो भगवान सुरे से प्रार्थना करें, कि जीवन में जो धन की मुस्किल है, जो लोग आपके पैसे लेकर बैठ गया है, जो करजों की समस्या है, जैसे भी धन को लेकर कोई भी प्रेसा नहीं हो, उनसे प्रार्थना करें, और वहीं पर हनुमान च 27 दिन लड़की है तो 18 दिन अब मान लेते हैं आप नहीं कर पा रहें किसी काम वस आप घर से दूर हैं आप नहीं कर पाएंगे छूट जाएगा कोई बात नहीं आपके कोई घर के लोग ही आपके बदले में कर देंगे तो यह मिर्च बड़े जादू का काम करते हैं आपको त पता है जीवन में सुख दुख आते जाते रहते हैं लेकिन अगर सिर्फ दुखी दुख हो सुख का नामों निशान न तब तकलीफ होती है बहुत बार कुछ ऐसी समस्या होती है जो कि खutमी नहीं होती अब इन समस्याओं के कारण आपके जीवन में हर काम में नरुकाबट के बहुत सिंपल हैं, आज हम आपको बताएंगे. चले, आपको लगे कि सत्रू बिरोधी बहुत active हो गया है, बहुत परिसान कर रहे हैं, आप ब्यापारी हैं, यहां सत्रू सत्रूता निकाल रहे हैं, आप सौप कीपर हैं, यहां पर यह हाल है, आप job करते हैं, आपके office में सत्रू है, क्या करेंगे मंगलवार या सनीवार की रात आपको ये काम करना है क्योंकि मंगलवार और सनीवार की रात तोटके अगर किये जाए तो वो विसेज फल देते हैं, क्या करेंगे अपने घर से बाहर निकल कर मिट्टी में एक छोटा सा गड़ा करें अब पांच लाल सुखी मिर्च, याद रखिए पांच लाल सुखी मिर्च ले ले अपने सर से अपने उल्टे हाथ में रखिए, यानि बाएं हाथ में रखिए सत्रू का नाम लेते हुए पांच बार अपने सर से उल्टा वार ले उल्टा वार ना मतलब घड़ी की दिसा में नहीं बलकि बिप्रीत दिसा में अब सत्रू का नाम लेते रहना है इसके बाद इस मिर्ची को आप उस मिट्टी में जो आपने गड़ा किया है उसमें डाल दें मिट्टी ढख दें बिना पीछे मूरे घर आ जाए सत्रु आपको परिसान नहीं करेंगे वो सांथ हो जाएंगे खुद बखुद बहुत सिंपल है यह प्रियोग करना और यह प्रियोग जब कीजिएगा ध्यान रखिएगा कोई टोके नहीं देखे नहीं आपको चुपके से करना है सामके समय भी कर सकते हैं अर्ली मॉर्णिंग कोदूर करने के लिए यह प्रियोग रामवान है इसका प्रियोग कीजिए सत्रु आपसे सत्रुता रखी नहीं पाएंगे आपको प्रिसान कभी नहीं कर पाएंगे अब हम बात करते हैं कभी कभी क्या होता है न जीवन में बहुत सारी प्रिसानिया होती है रातों की नींद अपको समझ वह नहीं आता, इन मुश्किल हालातों से आप बाहर कैसे निकलें। तब एक छोटा सा काम करें। 21 सुखी वी लाल मिर्च के बीज लें। 21 डाने सुखी वी लाल मिर्च के बीज लें। रात में सोने के पहले एक कागच पर रखकर इसको अपने सिराने रख ले और अगले दिन इसको अपने सर के उपर से साथ बार वार ले और ले जाकर अपने घर से बाहर फेग दे आप चाहें तो पानी में सुखी लाल मिर्च के बीच डाल कर भी अपने सिराने रखकर बाहर फेक सकते हैं इस से जीवन की समस्त परिसानिया दूर हो जाती है अब आते हैं आपके बिजनस वेप साइपर कई बार होता है आपका बिजनस अच्छा नहीं चलता लाग परियास कर लो लगता है किसी की नजर लग गई है तब क्या करेंगे एक छोटा सा काम करें बिजनस की काम की बाधाओं को दूर करने के लिए एक लोटा पानी ले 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 या एक जग पानी ले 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 ग्लास में भी ले सकते हैं उसमें 21 दाने लाल मिर्च के डाल दें अब इस पानी को अपने उपर से 7 बार उल्टा वार ले घर से बाहर रोड के उपर बाहर रोड पे फेक ले चुक्के से करना है पीछे मुड़कर मत देखिएगा काम की समस्त बाधाएं दूर होगी किसी की भी नजर हाई बद्वा दोस हर तरीके परिशाने से मुक्ती मिलेगी कई बार होता है लोग घर में बिमार पर जाते हैं जल्दी ठीकी नहीं होते दवा भी काम नहीं करती एक छोटा सा काम कीचेगा साथ लाल मिर्च ले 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 बिलकुल साबूत सुन्दर सा देख कर लीजिएगा अब थोड़ा सा काला तिल ले ले और फिटकरी का छोटे छोटे चोटे टुकरे ले ले साथ टुकरे मिल जाए तो अच्छी बात है और इसके साथ ही जाइफल जाइफल आपको मार्केर में मिल जाएगा छोटे बच्चों को जब तेल लगाया जाता है तो तेल के कटोरी में जाइफल को रखा जाता है ताकि बच्चे को नजर ना लगे तो आपको मार्केर में पूजा समंगरी के दुकान में मिल जाएगा जाइफल ले आईएगा एक अगर जाइफल नहीं मिलता है तो कोई बात नहीं आप साथ काली मिर्च ले लीजिएगा अब इसको लाल कपड़े में बांध कर पोटली बना ले जो बेक्ती बिमार हैं उनके सिरहना सुक्रवार के दिन रात में रख दे अगले दिन इस पोटली को पीपल के पेड़ के नीचे यानि सनी बार की सुबह चुपके से रखाए पीछे मुण कर मत देखिएगा उनके स्वास्त में जो परिसानी होगी वो समाप्त हो जाएगी और धीरे-धीरे वो ठीक हो जाएगे बहुत सिंपल परियोग है काम की समस्त बाधाएं भी दूर करेगा स्वास्त भी अच्छा करेगा और आपको हर मुश्किल से भी बचाता है लाल मिर्च वैसे तो सूखा लाल मिर्च का एक छोटा सा परियोग और भी किया जाता है जो आप कभी भी कर सकते हैं किसी भी दिन कर सकते हैं देखे जो लाल मिर्च का बीज है इसमें बहुत सारी सक्तिया है अब कई बार होता है आपका दुकान चलता नहीं तब आप क्या करेंगे पानी में सूखा लाल मिर्च का बीज तोरा सा डाल कर कुछ देर छोड़ दें फिर इस पानी में जो आप बाटल बिगर में भी ले आकर कर सकते हैं प्रयोग जो prior जो आपका बिआपर स्थल है उसके जो बाहर का एरिया है वहाँ पर डाल दें इस पानी को यानि दुकान के वैपारस्थल के बाहर बाहर यानि कि आपका गेट के बाहर का जो जगा होता है बरांदा जिसको कहते हैं तो मुख्य दरवाजे के बाहर आप डाल दीजिएगा आपके ग्रहाक भी आएंगे और किसी नहीं कुछ किया होगा तो वह समाप्थ हो जाएगा वैसे ये प्रियोग करना सबसे ज़्यादा अच्छा किसी भी सनिवार रभी बार को करें वैसे तो आप रोज ही कर सकते हैं पर ध्यान ये रखना है कि कोई टोके नहीं पर कई बार होता है कि बच्चे ही नहीं बलकि बड़ों को भी नजर लग जाती है बार-बार बाधाएं आ रही है समस्याएं आ रही है तब एक छोटा सा प्रियोग कीजिएगा लाल साथ सूखी मिर्च यानि सूखी मिर्च लाल वाली साथ ले ले साथ की संक्या में थोरा सा आजमाईन एक चुटकी एक चुटकी नमक और लहसन और प्याच का छिलका माथे से वार कर इसको बाहर निकाल कर या तो फेक दे या जला दे नजर उतर जाएगा तो इस बार की अमवस्या बहुत खास है बहुत दुरलब से योग में आई है आप जो भी परियोग करेंगे चुकि गरहन लग रहा है तो गरहन के समय में आप जो भी परियोग करते हैं उसके कई हजार गुना ज़्यादा आपको फल मिलते हैं इसलिए परियोग सिर्फ अपनी का ध्यान रखें कि जब भी कोई भी परियोग करें तो नमा सिवाय का खूब जब कीजेगा यानि कि जब आप मन्त जब करते हैं तो आपके अंदर से पॉजिटिव एनरजी निकलती है आपका मन पभीत्र रहता है और चुके-चुके ही परियोग कीजेगा पाचीत करते वे सिर्फ आप हाथ चला रहे हैं ऐसा मत करें नहीं तो उतने फल आपको नहीं मिल पाएंगे हम आपसे फिर मिलेंगे